सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल बटन दबाकर ऑल को ऑन कीजिए मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thank you.
Hlo Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मोस्ट पॉपुलर और Beautiful Sleeves Design, जिसके लिए मैंने ये पेस्टिंग वाली बुकरम ली है। लेंथ इसकी मेरे पास 18 इंच है, जिसकी चौड़ाई है मेरे पास वो 2 इंच है। जी देखिए, अब सबसे पहले हम ऊपर ऐसे थोड़ा सा गैप छोड़ते हुए एक सीधा ही लेंस ड्रॉ करेंगे और नीचे हम जहाँ पर 7 पॉइंट का, ये देखिए जहाँ से लेकर 7 पॉइंट का हम निशान लगाएंगे, यानी कि पौने इंच का। जी देखिए, इस तरह से निशान लगाकर इसे भी हम सीधा ड्रॉ करेंगे। जी देखिए, इस तरह से ड्रॉ करने के बाद मैंने जी बॉटल का ढक्कन लिया है, जिसे हम, जिसके साथ हम ऐसे हाफ सर्कल ड्रॉ करेंगे इस तरह से। आप अपने अकॉर्डिंग ये सर्कल छोटे भी बना सकते हैं। जी देखिए, इस तरह से हम इन्हें ड्रॉ करेंगे। अब हम इनकी कटिंग करेंगे। जी देखिए, इस तरह से जैसे शेप में हमने इन्हें ड्रॉ किया है सेम उसी शेप में हम इनकी कटिंग करेंगे। जी देखिए, इस तरह से कटिंग करने के बाद इसे हम अपनी कुर्ती के साथ जो मैचिंग फैब्रिक है उसके ऊपर पेस्ट करेंगे। जो स्लीव के साथ हमारा मैचिंग फैब्रिक है उसके ऊपर हम इसे पेस्ट करेंगे। जी देखिए, इस तरह से हमने इसे पेस्ट कर लिया है और ऊपर से हमने हाफ इंच कपड़ा ज़्यादा रखा है और इसे हम इस तरह से टर्न करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। जी देखिए, इस तरह से हमने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अब इसे हम अपनी स्लीव के ऊपर अटैच करेंगे, जहाँ पर हमारी स्लीव की मोरी होती है। जी देखिए, जी मेरी स्लीव है और ऊपर से हम हाफ इंच छोड़ते हुए जितनी हमारी स्लीव तैयार है उसका निशान लगाएंगे।
जी देखिए, स्लीव हमारी 18 इंच तैयार है तो हम उसका निशान लगाएंगे और नीचे से हमने हाफ इंच ही एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है। ये देखिए, इस तरह से हम जहाँ पर भी दोनों साइड हाफ हाफ इंच के निशान लगाएंगे और जहाँ पर हम सेंटर का एक कट लगाएंगे, इन्हें भी हम इस तरह से फोल्ड करते हुए इसका भी सेंटर का निशान लगाएंगे। जी देखिए, इस तरह से निशान लगाने के बाद इसे हम अच्छे से सेंटर के साथ सेंटर को मैच करते हुए एक सिलाई लगाएंगे। जी देखिए, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद अब जो हमने कटवर्क बनाए हैं सेम इनके साथ साथ सिलाई लगाएंगे। जी देखिए, इस तरह से ये सिलाई हम बहुत ही बारीक वफी के साथ लगाएंगे और ये सिलाई हम अपनी बुकरम के ऊपर नहीं लगाएंगे, बिल्कुल बुकरम के साथ साथ लगाएंगे इस तरह से। जी देखिए, इस तरह से सिलाई लगाने के बाद जहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करेंगे और जहाँ से भी और जहाँ पर हम छोटे-छोटे नोचेस लगाएंगे, ध्यान रखिए जो हमने सिलाई लगाई है वो सिलाई हमारी कट ना हो, बहुत ही केयरफुली हम जहाँ से कटिंग करेंगे और इनको हम रॉन्ग साइड टर्न करेंगे। जी देखिए, इस तरह से टर्न करने के बाद इन्हें हम प्रेस के साथ अच्छे से सेट करेंगे। जी देखिए, इस तरह से हमने इन्हें प्रेस के साथ सेट कर लिया है। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारे जो कट वर्क रेडी हुए हैं। जी देखिए, प्रेस के साथ इनकी फिनिशिंग और भी आ जाती है। तो जहाँ पर हम एक रफ सिलाई लगाएंगे, तरपाई करने के बाद इस स्टिच को हम जहाँ से खोल देंगे। जी देखिए, अब इसे हम इस तरह से टर्न करते हुए इसकी फिटिंग वाली सिलाई लगाएंगे और जहाँ पर हम सबसे पहले आर्म होल का निशान लगाएंगे इस तरह से। और नीचे से जो हमारी मोरी है वो साढ़े पाँच इंच है, लेकिन हम टू पॉइंट ऊपर निशान लगाएंगे क्योंकि जब इसे हम टर्न करेंगे, सीधा करेंगे तो हमारी ये साढ़े पाँच इंच स्लीव तैयार रह जाएगी।
जहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम थोड़ा थोड़ा सा कट करेंगे। जी देखिए, इसके साथ ही हमारा जो स्लीव डिज़ाइन बनकर रेडी हो चुका है और मैंने दोनों स्लीव को रेडी कर लिया है। जी देखिए, बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी जी स्लीव बनकर रेडी हुई है। आजकल ये वाला डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। जी देखिए, अगर आपको मेरी ये वीडियो और डिज़ाइन अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को आगे ऐसी ही स्टिचिंग की वीडियोस देखने के लिए। Thank you, thanks for watching.